Hello friends, welcome to weekly market analysis podcast. इस वीडियो में हम देखेंगे निफ्टी का वीकली एनालिसिस। तो शुरू करते हैं वीकली चार्ट से। तो आप देख सकते हो लास्ट वीक जो है तो थोड़ा सा कंसोलिडेट हुआ निफ्टी और एक रेंज में घूमता रहा, मगर गेन के साथ बंद हुआ। तो ये सेकंड वीकली गेन था निफ्टी के लिए, जब हमने तेरह हज़ार सात सौ का लो देखा और वहाँ से जो है तो हमने लगभग चौदह हज़ार पंद्रह हज़ार तीन सौ का हाई देखा इस हफ्ते। तो निफ्टी जो है तो धीरे धीरे ऊपर ऊपर बढ़ रहा है। जो medium term medium to long term target है ऊपर के वो सोलह हज़ार एक सौ पचास और उसके बाद में अठारह हज़ार तीन सौ पचास, ये टारगेट की तरफ बढ़ रहा है। तो लास्ट वीक जो है तो थोड़ा सा कंसोलिडेशन हुआ और मुझे लगता है कि फिर से ट्रेंड जो है तो कंटिन्यू होगा आगे आने वाले हफ्तों में, और निफ्टी जो है तो धीरे धीरे सोलह हज़ार एक सौ पचास का जो टारगेट है उसके तरफ बढ़ेगा। अभी देखते हैं डेली चार्ट। तो डेली चार्ट पे आप देख सकते हो कि थोड़ा सा कंसोलिडेशन देखा है। निफ्टी जो है तो एक रेंज में ही घूमता रहा लगभग चार पाँच दिन, और ऊपर जो रेंज थी वो था रेजिस्टेंस पंद्रह हज़ार दो सौ, पंद्रह हज़ार तीन सौ, और नीचे जो support था वो चौदह हज़ार नौ सौ के करीब था। तो अगले हफ्ते के लिए अगर निफ्टी जो है तो पंद्रह हज़ार दो सौ को क्रॉस करके सस्टेन करता है तो ये एंटर कर जाएगा सुपर बुलिश ट्रेंड में। तो यहाँ से जो है तो आगे जो रैली होगी वो शार्प रहेगी और सस्टेनेबल रहेगी, क्योंकि हर एक राइज पे जो है तो हमें शॉर्ट कवरिंग देखने को मिलेगी। और ऊपर जो टारगेट बनते हैं आने वाले हफ्तों के लिए वो है पंद्रह हज़ार पाँच सौ और उसके बाद है पंद्रह हज़ार नौ सौ। तो और पंद्रह हज़ार नौ सौ के ऊपर जो नेक्स्ट टारगेट बनता है वो सोलह हज़ार एक सौ पचास। तो धीरे धीरे निफ्टी जो है तो उसके तरफ बढ़ रहे हैं। तो आपको पंद्रह हज़ार दो सौ के ऊपर जो है तो बिल्कुल शॉर्ट नहीं करना है मार्केट में, और आपको टारगेट रखना है पंद्रह हज़ार पाँच सौ और उसके बाद में पंद्रह हज़ार नौ सौ या फिर सोलह हज़ार एक सौ पचास, वो लगभग पास ही है। तो पंद्रह हज़ार नौ सौ और सोलह हज़ार एक सौ पचास तो लगभग वही लेवल्स आते हैं। तो ये टारगेट के लिए आप बाय ऑन डिप्स रखिए। नीचे अगर निफ्टी जो है तो पंद्रह हज़ार दो सौ के नीचे सस्टेन करता है तो हम एक करेक्शन देखे देखेंगे, और जो जाएगा चौदह चौदह हज़ार नौ सौ से आठ सौ के लेवल की तरफ, फिर वहाँ से support लेके फिर निफ्टी जो है तो रिवर्स करने की कोशिश करेगा। तो शायद हो सकता है कि ये जो कंसोलिडेशन है ये आगे भी चलता रहे, तो ये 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 भी हो सकता है मार्केट में। मगर नीचे जो support है अच्छा खासा वो है चौदह हज़ार आठ सौ और चौदह हज़ार नौ सौ। तो उस लेवल पे अगर निफ्टी आता है तो आपको बाय ऑन डिप्स ही व्यू रखना है, यहाँ शॉर्ट बिल्कुल नहीं करना है मार्केट में। शॉर्ट सिर्फ आपको Intraday में जो करेक्शन आते हैं अगर अच्छा खासा सिग्नल मिलता है तो ही करना है, बाकी इस मार्केट में Positional शॉर्ट कैरी नहीं करने हैं, आपको सिर्फ लॉन्ग कैरी करने हैं और आपको बाइंग करनी है support के पास।
तो ये रहा डेली चार्ट का एनालिसिस। और जो ऑप्शन ट्रेडर हैं उनके लिए सलाह रहेगी कि आप जो है तो फरवरी का 15,500 का जो कॉल ऑप्शन है वो उसको बाय ऑन डिप्स रखिए, आपको अच्छा खासा मुनाफा मिलेगा। अगर निफ्टी जो है तो 15,900 या 16,150 पे जाती है फरवरी सीरीज़ में ही, तो आपको लगभग उस ऑप्शन में 500-600 पॉइंट का प्रॉफिट मिल सकता है। अगर पंद्रह पाँच सौ के पास आती है तो 100% तो प्रॉफिट मिलेगा ही। या फिर आप जो है तो 15,900 का मार्च का जो कॉल ऑप्शन है उस पर बाय ऑन डिप्स व्यू रख सकते हो और उसमें भी आपको लगभग 100 से दो पर, दो सौ परसेंट की गेंस मिल सकती है शॉर्ट टू मीडियम टर्म में। और आपका जो मेजर सपोर्ट है, आपको जो लेवल पे कंसंट्रेट करना है निफ्टी का, वो है 14,800 से 14,900। उस रेंज पे आने पर आप एक Positional स्विंग ट्रेड ले सकते हैं और उसका टारगेट रहेगा 15,500 से 15,900। तो ये रहा मेरा निफ्टी पे व्यू। मैं बुलिश हूँ निफ्टी पे, तो मैं बाय ऑन डिप्स की ही सलाह दूंगा। तो आई होप सो जो है तो ये वीडियो आपको पसंद आए और हेल्पफुल रहे आपके ट्रेडिंग में और आप अच्छा खासा मुनाफा कमाएं। तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए, ये जो वीडियो है ये ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए। ऐसे वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ जाकर आप फ्री ऑफ कॉस्ट ज्वाइन कर सकते हो। And thank you for watching this video.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.